अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट्स, आज हम बात करेंगे half life पे और उससे रिलेटेड numericals हैं उनको हम डिस्कस करेंगे। तो सबसे पहले हम half life को देख लें। half life उस टाइम को कहेंगे जिस टाइम में कोई radioactive sample, radioactive जो मटेरियल है वो हाफ हो जाए। मिसाल के तौर पे अभी मेरे पास एक सैंपल है ये रेडियो एक्टिव का, और इसकी half life जो है वो 1 आवर है, 1 घंटा 1 आवर इसकी half life है। तो अभी मिसाल के तौर पे अगर 12 हुए हैं तो 1 घंटे के बाद यानी 1 PM को ये जो मटेरियल है इसकी half life 1 आवर थी, तो 1 घंटे के बाद ये मटेरियल हो जाएगा हाफ। यानी अभी अगर ये n है तो अब जो ये हो गया हाफ हो गया। इस टाइम को हम कहेंगे half life, जिस टाइम में वो गिवन सैंपल हाफ हो जाए। अब 1 घंटे के बाद हाफ हो गया, फिर 2 बजे यानी एक और घंटे के बाद जो मटेरियल आपके पास है इसका भी हाफ हो जाएगा, यानी n/2 अभी 1 बजे है, ठीक 2 बजे जो है वो इसका हाफ हो जाएगा, यानी हम उसको कहेंगे n/4, यानी n/2 का हाफ हो गया n/4। हर एक घंटे के बाद ये सैंपल हाफ और हाफ और हाफ होता जाएगा। और ये जो 1 घंटा मैं कह रहा हूँ ये half life है इस सैंपल की। हर रेडियो एक्टिव आइसोटोप की अलग अलग half life होती है। 3 बजे आप देखें तो n/4 इसका हाफ जो होगा जिसको हम कहेंगे n/8। फिर 1 घंटे के बाद 4 बजे आप देखें तो n/16, ऐसे ही ये जो है वो हाफ और हाफ होता जाएगा। ये तब जब इस सैंपल की half life 1 घंटा है। मिसाल के तौर पे एक सैंपल की half life है 1 साल है, तो 1 साल के बाद वो हाफ होगा, फिर 1 साल के बाद हाफ होगा और फिर 1 साल के बाद हाफ होगा, और ऐसे ही सिस्टम चलता जाएगा। ये half life जो है वो हर रेडियो एक्टिव आइसोटोप की अलग अलग होती है। ये मिलियंस ईयर्स में भी होती है, ट्रिलियन ईयर्स में भी होती है, मिनट्स में भी होती है ये half life. अच्छा, अब एक half life के बाद ये मटीरियल है इतना, एक दो half life के बाद इतना, तीन half life के बाद इतना, चार half life के बाद इतना। इसको मैं यूँ लिखूँ कि आफ्टर 1 half life इसको मैं लिखूँ 2 पावर n/2 है, इसको मैं लिखूँ n/2 power 1। ये दो half life के बाद ये n/4, तो इसको मैं लिखूँ 2 पावर 4 है, तो इसको मैं 2 पावर 2 लिख सकता हूँ। 2 पावर 2 का मतलब 4।
n/8 है, अगर मैं इसको लिखूं तो मैं लिखूं 2 पावर 3, यानी एक half life के बाद n/2 power 1, दो half life के बाद n/2 power 2, तीन half life के बाद n/2 power 3, चार half life के बाद हम लिखेंगे 2 पावर 4, और ऐसे जितनी भी half life होंगी तो उनको हम जनरली इसको लिखेंगे 2 पावर n। यहाँ पे n, small n जो है ये shows number of half life, यानी जितनी half life के बाद आपने मालूम करना है तो वो नंबर आपने यहाँ पे रखना है। इससे रिलेटेड numericals अभी हम कर रहे हैं। अब यहाँ पे हम पहला MCQ discuss कर रहे हैं। A radioactive sample has a half life of 3 month। एक सैंपल है हमारे पास, उसकी half life है 3 month. How much amount will be left behind after 1 year? एक साल के बाद ये अमाउंट कितना बचेगा। अब 3 मंथ्स इसकी half life है, यानी 3 मंथ्स के बाद ये मटेरियल होगा हाफ, फिर 3 मंथ्स के बाद हाफ होगा, फिर 3 मंथ के बाद हाफ होगा, फिर 3 मंथ के बाद हाफ होगा। यानी हमने ये देखना है कि एक साल में यानी 1 ईयर में ऐसे 3 मंथ कितने टाइम्स आएंगे। तो एक साल में 3 मंथ आएंगे 4 बार, यानी मैं यूँ कहूँ कि 3 मंथ के बाद हाफ, फिर 3 मंथ के बाद हाफ, 6 महीने हो गए, फिर 3 महीने के बाद हाफ यानी 9 महीने हो गए, और फिर 3 मंथ के बाद हाफ यानी एक साल पूरा हो गया। तो हम इसको डायरेक्ट यूँ लिखेंगे कि आफ्टर, यानी ये सिंपल से हम यूँ कहें कि ये आफ्टर 4 half life ये कितना बनेगा। तो हमारे पास जो फार्मूला है वो 2 पावर n है और ये n shows the number of half lives। तो हम कहेंगे आफ्टर 1 ईयर इसमें 4 half lives आती हैं, तो आफ्टर 1 ईयर इसका अमाउंट जो बचेगा वो 2 पावर 4, और 2 पावर 4 का मतलब है 16। तो इसका मतलब आफ्टर 1 ईयर n/16 material बचेगा। तो यहाँ पे हम सही जवाब टिक करेंगे, वो सी ऑप्शन टिक करेंगे। अब ये दूसरा MCQ हम डिस्कस कर रहे हैं। A 200 gram sample of a radioactive isotope has a half-life of 30 minutes. How much amount will be undecayed after 1 year? ये बिल्कुल वैसा ही MCQ है जो इससे पहले हमने डिस्कस किया है, लेकिन यहाँ पे मैंने वर्डिंग थोड़ी चेंज की है। मैंने यहाँ पे अमाउंट दिया है नंबर 1, और नंबर 2 जो हमसे पूछा जा रहा है वो अनडिकेड है। अनडिकेड का मतलब है कि जो लेफ्ट बिहाइंड हो, यानी आफ्टर 1 आवर जो अमाउंट बचेगा, जैसे पिछले सवाल में हमने पूछा था how much amount will be left behind, तो यहाँ पे मैंने कहा है अनडिकेड, तो बात सेम है आफ्टर 1 आवर। अब एक घंटे के बाद ये अमाउंट कितना बचेगा, तो आपने सबसे पहले देखना है कि इसकी half life कितनी है। इसकी half life है 30 मिनट्स और एक घंटे के बाद पूछा जा रहा है, तो आपने ये यहाँ पे देखना है कि एक घंटे में ऐसी half life कितनी आती हैं।
तो एक घंटा यानी 60 मिनट्स, और 60 मिनट्स में 30 मिनट्स वाली दो हाफ लाइफ्स आती हैं यहाँ पे। तो इसका हम कहेंगे कि इसका जो फार्मूला बनेगा 2 पावर n, और n की जगह मैंने आपको बताया था नंबर ऑफ हाफ लाइफ्स, तो n है 2 पावर 2, यानी एक घंटे के बाद जो अमाउंट बचेगा वो n/4 बचेगा। अब यहाँ पे n जो है वो अमाउंट है और वो अमाउंट मैंने आपको दिया है 200 ग्राम, तो इसको हम कहेंगे 200 ग्राम डिवाइडेड बाय 4, तो ये बनेगा 50 ग्राम। यानी आफ्टर 1 आवर इसका जो अमाउंट बचेगा, जो लेफ्ट बिहाइंड होगा, जो अनडिकेड होगा, वो 50 ग्राम होगा। तो यहाँ पे जो सही ऑप्शन हम टिक करेंगे वो बी 50 ग्राम टिक करेंगे। अच्छा, अब तक जो MCQs हम डिस्कस कर रहे थे उसमें हम जो अमाउंट मालूम कर रहे थे वो अनडिकेड या लेफ्ट बिहाइंड या जो बचेगा after certain period of time, हमने वो मालूम किया। अब जो MCQs हम डिस्कस करने जा रहे हैं उसमें हम वो अमाउंट मालूम करेंगे जो डिके हो गया है, जो ख़त्म हो चुका है, जो बचा है नहीं, जो ख़त्म हो गया है। मिसाल कि मेरे पास एक अमाउंट है n, इसका अमाउंट है 200 ग्राम जो अभी अभी हमने किया है। तो एक घंटे के बाद ये कितना बचा था, आफ्टर 1 आवर ये बचा कितना, आफ्टर 1 आवर इसकी half life हमने यहाँ पे लिखी थी 30 मिनट्स। तो एक घंटे के बाद जो अमाउंट बचा लेफ्ट बिहाइंड या अनडिकेड, ये बचा था 50 ग्राम बचा था। यानी 200 ग्राम में से 50 ग्राम बचा है, तो बाकी कहाँ गया, बाकी डिके हो गया। तो अगर हमसे सवाल में decayed का पूछा जाए तो हम क्या करेंगे, जो जितना सैंपल हमें मिला है उस सैंपल में से जो बचा है वो आप करेंगे माइनस, बाकी जितना भी बचेगा वो अमाउंट होगा decayed, यानी ये अमाउंट जो है वो डिके हो गया है। तो अगर हमसे MCQs में decayed का पूछा जाए तो पहले तो हमने मालूम अनडिके करना है, हमने यहाँ तक तो करना है, यानी जो लेफ्ट बिहाइंड होगा, जो अनडिकेड होगा पहले वो मालूम करेंगे, फिर टोटल में से जो है वो जो बचा है वो माइनस करके रिमेनिंग जो भी बचेगा वो डिके हो गया है। आ जाएं इस पर एक MCQ कर लें। A radioactive isotope has a half life of 2 month. How much amount will be decayed? अब ये चीज़ ज़हन में रखिएगा, decayed है आफ्टर 1 ईयर, 1 ईयर के बाद कितना डिके होगा। तो मैंने आपको बताया पहले कि आपने सबसे पहले अनडिकेड यानी लेफ्ट बिहाइंड जो है वो पहले मालूम करना है, और वो मालूम करने के लिए आपने चेक करना होगा कि 1 ईयर में 2 मंथ कितनी बार आएंगे।
एक साल में 2 मंथ वाला पीरियड अगर हम अलग अलग करें तो कितनी बार आएंगे? 6 मरतबा आएंगे। 2, 2 + 2 4, 6, 8, 10, 12, 6 मरतबा आएंगे। तो हम जो है वो पहले अनडिकेट करेंगे। अनडिकेट होगा n upon 2 power n। तो ये n है नंबर ऑफ हाफ लाइफ्स, यानी अनडिकेट जो अमाउंट होगा वो 2 पावर 6 और 2 पावर 6 यानी 64 होगा। अब ये है अनडिकेट। डिकेट मैंने आपको कैसे क्या बताया, कैसे मालूम करेंगे? डिकेट जो है टोटल नंबर मेरे पास था n, उसमें से ये नंबर अनडिकेट है, तो बाकी कितना बचेगा? 64 n minus 1 n, तो ये बनेगा 63 n upon 64। तो यहाँ पे हम टिक करेंगे बी ऑप्शन को। एक और MCQ है, a 400 gram of radioactive isotope has a half life of 4 month, how much amount will have decayed after 1 year? 1 year के बाद कितना डिके होगा, हो गया होगा। हमने ये देखना है कि ये half life इसकी जो 4 मंथ है एक साल में कितनी बार आएगी? 3 बार आएंगी, मतलब 4 + 4 8 + 4 12। तो हम ये कहेंगे कि 1 ईयर के बाद जो अनडिकेट होगा वो n upon 2 power n, और n में मैंने आपको बताया नंबर ऑफ हाफ लाइफ्स हैं, तो 2 पावर 3 यानी n upon 8 undecayed है, और n यहाँ पे गिवन है 400 ग्राम गिवन है यहाँ पे। तो आफ्टर 1 ईयर इसका जो अमाउंट बचेगा वो 50 ग्राम होगा अनडिकेड। अनडिकेड जो है वो 50 ग्राम है, रिमेनिंग कहाँ गया? रिमेनिंग डिके हो गया। तो टोटल हमारे पास कितना था? टोटल हमारे पास था 400 ग्राम था, जिसमें से 50 ग्राम अनडिकेड है, बाकी जितना भी अमाउंट होगा वो डिकेड होगा। तो decayed amount will be equal to 350 gram. ये हो गया हमारा आंसर। अब मैं आपको इनके जनरल फार्मूलाज बता दूं कि डिकेड जो है उसका फार्मूला और अनडिकेड का फार्मूला। अनडिकेड यानी after certain period of time आप ये कैसे मालूम करेंगे? n upon 2 power n, यहाँ से आप मालूम करेंगे अनडिकेड, और n है नंबर ऑफ हाफ लाइफ्स, फिर जितनी हाफ लाइफ्स होंगी उसके बाद जितना अमाउंट बचेगा उसके लिए आप ये फार्मूला यूज़ करेंगे। पर अगर हमें डिकेड मालूम करना हो, तरीका तो मैंने आपको बता दिया है, लेकिन उसके लिए जनरल फार्मूला हम ये यूज़ करते हैं 2 power n minus 1 upon 2 power n।
ये decayed के लिए हम मालूम करते हैं। अब मिसाल के तौर पे मेरे पास एक रेडियो एक्टिव सैंपल है जिसकी half life है 15 मिनट, 15 मिनट उसकी half life है। 30 मिनट के बाद वो कितना डीके होगा, डीके होगा, अनडिकेट नहीं, अनडिकेट तो हम यहाँ से मालूम करेंगे। 30 मिनट्स के बाद कितना डीके होगा, तो वो यहाँ से हम ये करेंगे 2 पावर 15 मिनट और 30 मिनट्स, मतलब दो बार आ रही है half life, तो 2 power 2 minus 1 upon 2 power 2 into n, तो ये कितना बचेगा 4 minus 1 upon 4 into n, 3 upon 4 n जो है वो decayed होगा। तो आप चाहें तो इस जनरल फार्मूला से मालूम कर लें, या आप चाहें जैसे MCQs में मैंने आपको बताया। एक एग्जांपल कर रहे हैं हम, पंजाब बोर्ड की बुक है, पेज नंबर 231 पे। Iodine 131 is an artificial radioactive isotope. It is used for treatment of human thyroid glands. Its half life is 8 days. इसकी जो half life है वो 8 डेज इसकी half life है। In the drug store of a hospital 20 milligram of iodine 131 is present. कितना अमाउंट हमारे पास है? 20 मिलीग्राम इसका अमाउंट हमारे पास प्रेजेंट है। It was received from the laboratory 48 days ago, यानी 48 डेज पहले ये अमाउंट इतना हमें रिसीव हुआ था 20 milligram. Find the quantity of iodine 131 in the hospital after this period, यानी 48 डेज के बाद पहले जो रिसीव हुआ था ये इतना amount. Find the quantity of iodine 131 in the hospital after this period, यानी 48 डेज के बाद कितना अमाउंट बचेगा, आफ्टर 48 डेज कितना, how much amount will be left behind. अब देखें 8 डेज इसकी half life है और 48 डेज़ में ये 8 डेज़ कितनी बार आएंगे 48 में, तो इसको आप कैसे मालूम करेंगे? 48 डेज़ में ये 8 डेज़ कितनी बार आएंगे, तो इसको आप डिवाइड करके मालूम कर लें। 6 टाइम्स जो है वो ये आएंगे, यानी इसमें हम जो स्मॉल एन हम अपना यूज़ करेंगे वो 6 यूज़ करेंगे। 6 हाफ लाइफ्स गुजरने के बाद हमने ये चेक करना है कि ये अमाउंट कितना बचेगा, यानी आफ्टर 6 हाफ लाइफ्स। तो हमारे पास फार्मूला कौन सा था, n upon 2 power n, और n हमें गिवन है, सैंपल हमारे पास कितना है 20 मिलीग्राम है, और आफ्टर कितना अमाउंट, 6 हाफ लाइफ्स, तो 2 पावर हम कहेंगे 6, तो 20 मिलीग्राम डिवाइडेड बाय 2 पावर 6 हम कहेंगे 64, और 20 डिवाइडेड बाय 64 जो आएगा वो हमें जवाब मिलेगा 0.3125 मिलीग्राम जो है वो 48 डेज़ के बाद बचेगा हॉस्पिटल के ड्रग स्टोर में। ये आंसर यहाँ पे लिखा हुआ है पेज नंबर 232 पे, देख लीजिएगा।